ऐसा है सौम्या जी कि ये B Coli की समस्या जो है वो ज़्यादा प्रिवेलेंट है लेडीज़ में, चाहे वो यंग लेडीज़ हों या ओल्ड लेडीज़ हों। तो यंग लेडीज़ में जो अनमैरिड हैं, मैरिड हैं और जो ओल्ड लेडीज़ हैं जिनका मीनोपॉज हो गया, तीनों के अलग अलग कारण हैं। तो यंग लेडीज़ में चूँकि आप जानती हैं कि जो एनाटमी होती है वो दोनों ओपनिंग लेडीज़ में दोनों बहुत पास पास होते हैं, जो कि मर्दों में अलग होता है। यूरेथ्रा अलग होता है, पेशाब की नली अलग होती है और रेक्टल ओपनिंग अलग होता है। इसमें दोनों इतना नज़दीक होता है कि कभी भी वो इन्फेक्शन यूरिन में चला जाता है, यूरिन का इन्फेक्शन उधर जा सकता है, क्योंकि इतना प्रॉक्सिमिटी है, भगवान ने ऐसा दे रखा है नेचर कि दोनों के अपर्चर आसपास होने से ये परेशानी होती है। जो यंग मैरिड लेडी हैं उनके केस में जो सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है वो उसकी वजह से ये फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है B Coli का, क्योंकि ऐसा बहुत सारे केसेस आते हैं जिसमें नई, जिसको हम लोग Honeymoon सिस्टाइटिस कहते हैं, लोग Honeymoon के लिए गए, बाहर में कहीं गए और Honeymoon में ही वो सिस्टाइटिस लेके आ गए, कस के पेशाब में जलन हो रहा है, फीवर हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, तो Honeymoon सिस्टाइटिस ही नाम दिया गया उसका। तो Honeymoon सिस्टाइटिस का मतलब है कि cystitis because of sexual intercourse which happens in the recently married ladies. Old ladies में चूँकि वो वाल थोड़ा एट्रोफी हो जाता है मीनोपॉज के बाद, तो चाहे वो वेजाइनल वाल हो चाहे यूरेथ्रल वाल हो, उसकी वजह से इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो तीनों कंडीशन में आपके इन्फेक्शन बढ़ेंगे। मर्दों में जनरली यू टी आई कम होता है, लेकिन जब आप ओल्ड एज में पहुंचते हैं जहां प्रोस्टेट बढ़ता है आपका या किडनी का कोई इन्फेक्शन होता है, उस कंडीशन में एसोसिएटेड यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या B Coli इन्फेक्शन हो सकता है। लेकिन मर्दों में जनरली ये असामान्य प्रक्रिया है, खास करके युवा मर्दों में। लेकिन जो वृद्ध मर्द हैं, जो साठ के ऊपर के हैं, पचपन के ऊपर के हैं, जिनका प्रोस्टेट थोड़ा बढ़ा हुआ है, तो बैक प्रेशर की वजह से B Coli के चांसेस बढ़ सकते हैं।
जी तो डॉक्टर साहब, जैसा कि महिलाओं में आपने कुछ लक्षण बताए तीन, और भी कोई ऐसे लक्षण हैं जिनसे उन्हें ये शक करना चाहिए कि शायद उन्हें B Coli हो चुका है?
B Coli के लक्षण बहुत मीरियड सिम्टम्स हैं, जैसे बुखार आना, पेशाब में जलन होना, पेशाब के रास्ते में दर्द होना, थकान का होना, कमजोरी का होना, कुछ नहीं होता है लेकिन इन्फेक्शन जब आप टेस्ट कराएंगे तो इसमें सबसे ज़रूरी है सौम्या जी कि हाई इंडेक्स ऑफ सस्पिशन होना चाहिए, चिकित्सक के लिए भी और मरीजों के लिए भी, यानी संदेह का दायरा आपका बड़ा होना चाहिए। अगर आप यंग लेडी हैं और आप को कभी पेट के निचले हिस्से में दर्द आपका शुरू हो गया जहां ब्लैडर का एरिया है, पेशाब करने में थोड़ा डिस्कम्फर्ट हुआ, उसको डिसयूरिया कहते हैं। तो डिसयूरिया में डिस्कम्फर्ट, बर्निंग नहीं भी हो सकता है लेकिन डिस्कम्फर्ट हो, डिस्कम्फर्ट मतलब जो नॉर्मल जो यूरिनेशन होता है जिसमें आप हल्का महसूस करती हैं वो हल्का नहीं होकर के आपको थोड़ा कष्ट हो रहा है, तो डिसयूरिया हो या फिर बर्निंग हो, वो सब लक्षण हैं B Coli के, तो इस पर सजग होना चाहिए।
जी। तो डॉक्टर साहब, इलाज किस तरीके से होता है, क्या उपाय है इसका?
इसका उपाय यही है कि पानी खूब पिए, पूरा हाइड्रेशन होना चाहिए, और जैसा मैंने कहा कि संदेह का दायरा बढ़े तो यूरिन कल्चर करा लीजिए, और कल्चर में जो सेंसिटिव आए, जो बैक्टीरिया सेंसिटिव आए एंटीबायोटिक्स, वो एंटीबायोटिक आप चलाएंगे, दो सप्ताह तक एंटीबायोटिक लगातार चलेगा और उसके बाद ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा, कोई गंभीर बीमारी तो है नहीं।
जी।